फ्रेंड्स, तो हमारा थर्ड पॉइंट है यहाँ पे समटाइम्स विद ओल्डर व्हीकल। अभी क्या होता है कि जब जो ओल्डर व्हीकल हैं, पुराने व्हीकल, जब डिसमेंटलिंग होती है, जब गाड़ी को खोला जाता है तो तब पता लगता है कि हाँ जी due to the wear tear या रस्ट की वजह से वहाँ पे कुछ वो चीज़ ख़राब हो जाती है, ठीक है। मतलब डिसमेंटलिंग के टाइम पता लगता है कि हाँ जी सर्टन पार्ट में कुछ डिफेक्ट है, ठीक है, और are not directly connected with the accident but still will still will have to be made good for satisfactory repair of the whole vehicle. देखो कई बार ऐसा होता है कि व्हीकल को खोला और बाद में पता लगा कि हाँ वो चीज़ डैमेज निकली, बट वो एक्सीडेंट की वजह से नहीं हुई, कनेक्टेड नहीं होती, बट अगर वो ख़राब निकली है तो सेटिस्फैक्ट्री रिपेयर के लिए वो भी ज़रूरी है कि उसको भी रिप्लेस रिप्लेस किया जाए, ठीक है। एग्जाम्पल दी हुई है यहाँ पे, कहते हैं for example the effect of rust is revealed. कहते हैं एक ना रस्ट, रस्ट जो जंग लगा हुआ, अ, पार्ट रिवील हुआ डिसमेंटलिंग के बाद, एंड जो उसकी कॉस्ट रहेगी और बाद में उसको रेक्टिफाई किया गया, पता लगाया गया और एक नया पार्ट, अ, फिट किया गया उसकी जगह पर, ठीक है। अभी ये नए पार्ट की जो कॉस्ट है, ठीक है, वो जो इसका ये कहते हैं ये जाएगा nature of the maintenance expensive, ये मेंटेनेंस एक्सपेंसिव में जाएगा और जो इंश्योर्ड है इसको जो इस पार्ट नए पार्ट की कॉस्ट को बियर करेगा, ना कि इंश्योरेंस कंपनी, ठीक है। क्योंकि ये जो, ये जो अभी, अ, आया था, ठीक है, ड्यू टू रस्टिंग की, ये कहते हैं इंसिडेंटल रिपेयर है, ठीक है। इंसिडेंटल रिपेयर यानी कि एक्सीडेंटल नहीं है, ये इंसिडेंटल रिपेयर है, and which are not directly related to the accident, और ये एक्सीडेंट के रिलेटेड बिल्कुल नहीं है। कहते हैं ऐसे ही एक आगे दिया हुआ है, कहते हैं अनदर एरिया ऑफ मिसअंडरस्टैंडिंग, एक और एरिया मतलब कहते हैं एक और जगह पे मिसअंडरस्टैंडिंग होती है इंश्योर्ड और इंश्योरेंस के बीच, जहाँ पे वो कहता है डेप्रिसिएशन चार्जेस के बारे में। अभी ओल्ड व्हीकल है, ठीक है, तो उस पर कुछ ना कुछ तो वियर टीयर हुई है तो उस पर डेप्रिसिएशन भी कटेगी, बट इंश्योरेंस कंपनी कहती है कि हाँ वो प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी को फॉलो करती है, ठीक है, तो उसके according the insured must neither benefit by the accident nor be left to suffer. कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी के अकॉर्डिंग उसको उसी पे पोजीशन पे लेके आना जिस पोजीशन में वो पहले था, तो ना ही वो उस, उससे इंश्योरेंस से बेनिफिट ले, ठीक है, और ना ही वो सफ़र हो, तो उसको उसी पोजीशन पे लेके आती, तो इसीलिए डेप्रिसिएशन कटती है, ठीक है। तो कहते हैं this is implied not by any specific condition. अभी ये जो डेप्रिसिएशन वाला पार्ट है ये तो प्रिंसिपल और इंडेमनिटी है, बट ये कहते हैं किसी कंडीशन में डिस्क्राइब नहीं किया गया हुआ, ये वहाँ पे हमारी पॉलिसी में ऑपरेटिव क्लोज में बताया गया है अपने आप में, तो उसके according the company will indemnify the insured against the loss, बस ऐसा लिखा हुआ है ऑपरेटिव क्लोज में, ठीक है। अभी the rate of the depreciation, अभी डेप्रिसिएशन कितनी पड़ती है ये हमने पढ़ लिया है ना पहले भी कि डेप्रिसिएशन कितनी पड़ती है।
तो the rate of the depreciation वो कहता है वेरी करती है depreciation according to the part जो रिप्लेस हो रहा है उसकी एज के अकॉर्डिंग या उसकी जर्नल मेंटेनेंस के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो जो डेप्रिसिएशन रहती है रबड़ पार्ट पे वो डबल होती है, हायर होती है, ठीक है। और जो विंड स्क्रीन पे उस पर कुछ नहीं होता, ठीक है। और जो डेप्रिसिएशन जो कैबिन हो गया या बॉडी होगी, जो लोड कैरिंग व्हीकल्स हो गए ना, उसमें अराउंड पच्चीस परसेंट से तीस परसेंट डेप्रिसिएशन चार्ज की जाती है पब्लिक कैरियर्स में। ऐसा क्यों होता है? कहते हैं because wood is subject to weather condition and fatigue and the joint of the cabin would be loosen due to. क्यों होता है? कहते हैं क्योंकि गाड़ी चलती रहती है, लोड पब्लिक कैरियर है तो लोड होता है, कई बार रोड की कंडीशन ठीक नहीं होती, लूज उसके नट जॉइंट बोल्ट वगैरह लूज़ होते रहते हैं, कैबिन कंडीशन भी नहीं ठीक रहती और फटीग खुद ब खुद मेटल बेंड वगैरह हो जाता है, उसकी वजह से उस पर ना कम से कम पच्चीस से लेके तीस परसेंट तक डेप्रिसिएशन चार्ज की जाती है कैबिन की replacement of a cabin and body की रिप्लेसमेंट पर, ठीक है। तो इसीलिए कहते हैं जो इंश्योरर है, ठीक है, तो उसको ये एंडेवर इंश्योर करना चाहिए कि हाँ जो ओल्डर व्हीकल्स है, ठीक है, that damaged caused by general deterioration of the body work it is not claimed for the damaged accidental damage. जो जो नॉर्मल इंसिडेंटल रिपेयर्स है या जर्नल डेटेरियोरेशन है, खुद खुद ब खुद जर्नल अपने आप कुछ बॉडी पार्ट ख़राब हुआ है, डेटेरियोरेशन हुई है, तो वो एक्सीडेंटल में क्लेम ना की जाए बाय द इंश्योर्ड, ठीक है। और the edge of the body panel become rusted और corroded in the course of the time. कहते हैं जब गाड़ी चलती रहती है जो उसके एजेस हैं, ठीक है, बॉडी पैनल के, वो तो या तो रस्टेड हो जाते हैं, क्रोडेड हो जाते हैं, या तो घस जाते हैं या दब दुब वगैरह जाते हैं, वो चीज़ हो जाती है, ठीक है। तो वो भी कस्टमर ही बियर करेगा वो सारी कॉस्ट, ठीक है, वो इंसिडेंटल है ना कि एक्सीडेंटल। ओके, एक एग्जांपल दी है, कहते हैं जैसे सी वाटर है उसका ना हाई क्रो क्रोडिंग इफेक्ट होता है मेटल पर, और जब एक्सीडेंट होता है, accidental damage repair are carried out, जब एक्सीडेंटल डैमेज रिपेयर की जाती है, some wear and tear too will have to be made good, जो वियर टीयर हो हुई हुई है तो वो भी उसी रिपेयर में ठीक कर देते हैं, ठीक है। द प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी डिमांड, जब भी प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी कहता है the insured must contribute to the cost, की इंश्योर्ड है उसमें कंट्रीब्यूट करे, भी ना उसे प्रॉफिट ले और ना ही उसे नुकसान हो, भी जितना उसका बनता है तो उतना उतना वो कंट्रीब्यूट करे। कहते हैं when the damage parts are replaced by new, और जब कहते हैं डैमेज्ड पार्ट को नए वाले से रिप्लेस किया जाता है, an allowances is sought from the repairer toward the value of salvage, और जो उसकी कुछ अलाउंसेस होती है पार्ट की, ठीक है, वो repairer sought from the repairers toward the value of the salvage, तो जो उसके लिए रिपेयर पार्ट्स होते हैं तो उसकी साल्वेज कुछ वैल्यू होती है, ठीक है। Alternatively old parts are recovered, भी ओल्ड पार्ट रिकवर कर लिए जाते हैं, ठीक है, and the sold as a scrap और if और if no economic value salvage is destroyed, अगर, अगर को जो ओल्ड पार्ट्स होते हैं, ठीक है, मीन्स के जो मीन्स के जो ओल्ड पार्ट रहे थे रिप्लेस करवाए थे उसका पैसा मानो एक कंपनी दे देती है। अगर मानो जो ओल्ड पार्ट्स हैं वो रिकवर कर लिए जाते हैं और उनको सोल्ड कर दिया जाता है, अगर उसकी कोई इकोनॉमिक वैल्यू नहीं होती तो उसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है, ठीक है। अभी स्टैंडर्ड पैकेज पॉलिसी में क्या है, कहते हैं वो ना एक प्रोविज़न वो बताती है, provision express provision concerning deductibles for depreciation at the rates mention in the policy in the respect of pass parts replaced. कहते हैं पैकेज पॉलिसी में ही बताया गया है एक तरह से इस प्रोविज़न के बारे में कि डिडक्शन होगी डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन, ठीक है, डेप्रिसिएशन की डिडक्शन होगी, भी डेप्रिसिएशन काटी जाएगी, ठीक है, वो, वो भी सिर्फ जो रिप्लेस्ड पार्ट है उस पर, ठीक है। As a depreciation applicable is now expressly spelled out in the policy form, this area is misunderstanding is removed for all vehicles, ठीक है। तो वो कहते हैं ये जो डेप्रिसिएशन है वे तो ये तो पॉलिसी में भी बताई गई है कि हाँ जी कटनी है पैकेज पॉलिसी में, ठीक है, तो ऐसा पॉलिसी फॉर्म में नहीं बताया जाता है, ठीक है। तो ये इसमें कहते हैं जो मिसअंडरस्टैंडिंग है उसको ख़त्म करने के लिए। और differences also arise on the question of repair और रिप्लेसमेंट। कहते हैं एक और क्वेश्चन होता है कि गाड़ी मानो वर्कशॉप में जाती है, वो बंदा कहता है जी रिपेयर होने वाली है या रिपेयर होने वाली है, वर्कशॉप पे भी डिपेंड करता है ये वाली चीज़। क्यों? क्योंकि ना जो मानो आप हम अपनी गाड़ी लेके गए वर्कशॉप में, बट रिपेयरर में रिपेयरर को रिप्लेसमेंट पार्ट रिप्लेसमेंट में फ़ायदा होता है, ठीक है, तो वो इंसिस्ट करता है, इंसिस्ट करता है कि हाँ भी रिप्लेसमेंट ही करवाओ, आपका रिपेयर करके काम नहीं चलेगा, वो अच्छी रिपेयर नहीं होगी, ऐसे करके कुछ, ठीक है। तो उसको पार्ट को रिप्लेस, रिप्लेसमेंट के बोलता है और सेफ्टी कंसर्न उसमें रखता है कि हाँ जी अगर आपने रिपेयर करवा लिया तो वो भी सेफ्टी, आपको सेफ्टी, सेफ्टी का खतरा हो सकता है कुछ, तो वो उसमें रिप्लेसमेंट करवाने के लिए बोलता है, ठीक है। तो रिप्लेसमेंट में इंश्योर, इंश्योरर को फ़ायदा नहीं है, ना कि फ़ायदा तो किसी, मतलब फ़ायदा तो इसी को है वर्कशॉप वाले को, जो बंदा रिप्लेसमेंट के लिए कह रहा है, ठीक है। तो बट कहते हैं रिपेयर भी ऐसा नहीं कि रिपेयर भी अच्छी नहीं होती, वो स्पेशलिस्ट हो, और कुछ ऐसी भी होती है कि हाँ भी आ, कुछ स्पेशलिस्ट फर्म भी होती हैं, ठीक है, तो जो अच्छी रिपेयर करती है, ठीक है। जैसे specialist firm for welding, repair, replacement chassis, frame, radiator, coach worker, painting etcetera. तो हर एक चीज़ की स्पेशलाइजेशन होती है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग रिपेयर भी कहते हैं, एक रिपेयर भी ऐसी अच्छी हो सकती है, ठीक है ना, ऐसा नहीं कि हम भी रिप्लेसमेंट पर ही मतलब व्हीकल ठीक रहेगा।
हमारा बी आउटकम है types of losses. Types of losses तो पहले हमारा है total loss, constructive total loss, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, ठीक है, पीछे। तो a vehicle is treated as a total loss, कहते हैं तब व्हीकल को टोटल लॉस कंसीडर किया जाता है जब उसकी इकोनॉमिक वैल्यू, इकोनॉमिक वैल्यू जो इकोनॉमिक रिपेयर वैल्यू है मतलब वो ज़्यादा हो, ठीक है, मीन्स कि वो गाड़ी रिपेयर भी हो नहीं सकती किसी भी तरह से या बहुत ही ज़्यादा हो सम इंश्योर्ड से। दूसरी तरफ एक और बताया गया है, कहते हैं जब when ever surveyor को लगता है कि जो व्हीकल की रिपेयर कॉस्ट है वो 75% ऑफ I D V, I D V के 75% से ऊपर जाएगी, ठीक है, तो उसको, उसको as a constructive total loss basis consider किया जाएगा। अगर 75% से ऊपर चली जाती है कॉस्ट I D V से तो उसको कंस्ट्रक्टिव टोटल लॉस कहा जाएगा। हाउएवर फिर भी कहते हैं before releasing the actual payment to the insured, insured collects. अब जब कंस्ट्रक्टिव टोटल लॉस पता लग गया कि हाँ जी 75% से अमाउंट रिपेयर अमाउंट ऊपर चलेगी I D V से, तो उसके बाद क्या होता है कि जो क-, क-, उसको पेमेंट होनी है इंश्योर्ड को, तो उसकी पेमेंट से पहले उसकी रजिस्ट्रेशन बुक है जो आरसी बुक वो ले ली जाती है, टैक्सेशन रिसिप्ट वो भी ले ली जाती है, उसकी कार की गाड़ी, गाड़ी होगी उसकी चाबियाँ भी ले ली जाती है, और एक RTO, black TO and TTO form duly signed by the insured वो भी ले लिया जाता है। जो टीओ फॉर्म है वो फॉर्म नंबर 29 है एंड फॉर्म नंबर 39, ये transport of identification and transport of ownership, ये भी ट्रांसपोर्ट ऑफ ओनरशिप को जैसा फॉर्म नंबर 29 फॉर्म नंबर 30, ये डॉक्यूमेंट उससे ले लिए जाते हैं। अब अब डॉक्यूमेंट्स आर कलेक्टेड, ये डॉक्यूमेंट कलेक्ट किए जाते हैं इंश्योर्ड से और दे दिए जाते हैं साल्वेज बायर को, जो उसकी साल्वेज जो बाकी उसकी बची गाड़ी है ख़राब ही कंडीशन में वो ख़रीदता है, ठीक है, तो उसको वो डॉक्यूमेंट ट्रांसफ़र उसको दे दिए जाते हैं इंश्योर्ड से लेके। अगर कहते हैं जो व्हीकल का रिपेयर कॉस्ट है वो बियॉन्ड चला जाता है, रिपेयर बियॉन्ड रिपेयर होता है, तो उसको स्क्रैप, उसकी आरसी को स्क्रैप कर दिया जाता है, scra-, scrapped the RC book and जो उसकी कीज़ है, RC book and the keys, उसको रिटर्न किया जाता है रजिस्टरिंग अथॉरिटी को कैंसलेशन के लिए, ठीक है। For computing total loss value of the vehicle on the, on the date of loss we need to work out. अभी कहते हैं टोटल लॉस को कंप्यूट करने के लिए, ठीक है, of the vehicle on the date of loss, date of loss के दिन ही तो हमें नीचे दिए कुछ, अ, वे हैं उसके अकॉर्डिंग उसको कैलकुलेशन करना पड़ेगा, कंप्यूटिंग करना पड़ेगी। डेप्रिसिएशन कॉस्ट ऑफ चैसी उसको बोला गया है एक्स, जो डेप को चैसी की डेप्री-, डेप्रिशिएटेड, डेप्रिशिएटेड चैसी की डेप्रिसिएशन काटने के बाद चैसी है जो वो एक्स है। By deducting the cost of all 5 new tyres including stepney, tyre भी काट के, from the replacement value of the vehicle having the same specifications and make as the date of the loss by applying depreciation on the chassis as applicable and adding, uh, back 50% cost of the tire. Tyre पे 50% कॉस्ट डेप्रिसिएशन काट के चैसी पर, क्योंकि वो मेटल पार्ट है उसके एज के अकॉर्डिंग डेप्रिसिएशन काट के जो अमाउंट आएगी वो, वो हुई है हमारी X. Therefore depreciated value of the body वो हुआ Y is worked out the applicable higher depreciation due to the wood work un-, upholstery etcetera on the cost of the body fabrication. जो भी फैब्रिकेशन रहेगी उसके अकॉर्डिंग जो डेप्रिसिएशन बॉडी पर डेप्रिसिएशन कट गई। अभी जो टोटल लॉस विदाउट साल्वेज आया वो अमाउंट आएगी X plus Y minus X X close excess close. जो हमारी डेप्रिसिएटेड चैसी आ गई प्लस जो डेप्रिसिएटेड बॉडी आ गई, ठीक है, तो उसमें माइनस कर देना है हमने एक्सेस, तो हमारा टोटल लॉस विदाउट साल्वेज आ जाएगा। The salvage is collected by the insurer and disposed of later to reduce their claim go out. जो साल्वेज है वो इंश्योरर के द्वारा ले ली जाती है और बाद में, अ, उसको क्लेम की अमाउंट को रिड्यूस करने के लिए उसको डिस्पोज कर दी जाती है, मीन सेल कर दी जाती है, ठीक है। The fair value of salvage on as is where is basis is the difference of expected value of the damage vehicle after the necessary repair and replacement हो, हो, हो गया X. This value is the fair market resale price after arranging necessary repairs and replacement. जो साल्वेज हुई, ठीक है, उसका difference of expected value damage, जो उसका एक्सपेक्ट, मानो उसकी एक्सपेक्टेशन कितनी है रिपेयर होने की या रिप्लेसमेंट के बाद वो कॉस्ट होगी वो मार्केट वैल्यू के अकॉर्डिंग, ठीक है, and replacement from the estimated value of the parts and labour of the replacement to bring the vehicle to the road worthy condition after considering depreciation value. तो फेयर वैल्यू ऑफ साल्वेज हुआ एस, ठीक है, एक्स माइनस वाई। एक्स का एक्स क्या है, जो साल्वेज की वैल्यू है रिपेयर और रिप्लेसमेंट के बाद वो, और दूसरा डिफरेंस मीन माइनस वाली वो, एंड एक वो कंडीशन जो रोड वर्थी कंडीशन, मतलब गाड़ी को लेबर रिप्लेसमेंट और एस्टिमेट के बेस पे अकॉर्डिंग जो उस, उसको उसी कंडीशन पे लेके आएगी जो रोड पे थी, तो वो हो गया वाई। तो हमारी ट्रू वैल्यू ऑफ साल्वेज आ गया। Next total loss due to theft. Next हमारा total loss due to theft. अगर गाड़ी चोरी हो जाती है, ठीक है, तो वो भी एक ही टोटल लॉस वाली कंडीशन होती है, ठीक है। उसमें होता क्या है, जब व्हीकल चोरी हो जाए तो इंश्योरर को भी साथ के साथ बताना है और साथ सबसे पहले एफ आई आर लॉन्च करवानी है, जब आपको पता चले कि हाँ भाई जो व्हीकल है वो चोरी हो गया है, आपको डिटेक्ट हुआ कि हाँ व्हीकल चोरी हो गया तो एफ आई आर लॉन्च करवानी है, ठीक है। तो जो पुलिस अथॉरिटी है ये अपनी कंप्लेंट नोट करती है, ठीक है, अपनी स्टेशन डायरी में, ठीक है। इसको कहते हैं स्टेशन डायरी को, इसको स्टेशन डायरी एंट्री बोला जाता है या सी आर नंबर बोला जाता है, claim register, claim register number, ठीक है। और ये बाद जो इंश्योर्ड है वो क्लेम की इंटीमेशन का टाइम इंश्योरर को भी बताता है, ठीक है। अभी जो असेसर है वो उस थेफ्ट का इन्वेस्टिगेट करता है, ठीक है, और नेगोशिएट करता है सेटलमेंट पे, ठीक है, I D V पे नेगोशिएट करता है, ठीक है, with the insured in the event of the vehicle being recovered, not being recovered. अगर रिकवर्ड नहीं होता तो वो उसके साथ I D V पे नेगोशिएशन करता है कि हाँ जी आपको इतना इतना क्लेम मिलेगा, ठीक है। It is necessary to disclose following information from the insured. कहते हैं कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो, जो सर्वेयर इंश्योर्ड से लेता है, वो, वो है अपनी detail circumstances surrounding the event, कहाँ पे वो कैसे हुआ इवेंट, कहाँ पे बंदा गया था वो वगैरह हो गया, टाइम हो गया, प्लेस हो गया, उसने कहाँ पे व्हीकल छोड़ा था और कैसे पता लगा कि हाँ भी लॉस हो गया, चोरी हो गई, पुलिस वॉज इन्फॉर्म्ड, क्या पुलिस को बताया था, एफ आई आर लॉन्च किया तो उसका नंबर डिटेल आ गया, full detail of the vehicle आ गया, आर सी बुक वगैरह आ गई, लॉग बुक आ गई जो उसने मेंटेन की होगी कुछ, date of the purchase of the vehicle, कब गाड़ी खरीदी थी, उसका ओरिजिनल प्राइस कितना पे किया था उसने, ठीक है, और कोई कोई उसमें ऐसी महँगी आइटम तो नहीं लगी जो बहुत महँगी है, एक्सपेंडिचर क्रिएट करेगी बाद में, ठीक है, और मैन्युफैक्चरिंग प्राइस कितना है डेट ऑफ लॉस, जब यानी कि डेट ऑफ लॉस हो तो उसका मार्केट प्राइस कितना था, पहले कितना था प्राइस और अभी उसका मार्केट प्राइस कितना है, ये सारी डिटेल उससे ली जाती है कस्टमर से, सर्वेयर के द्वारा, ठीक है, कंपनी के द्वारा। कहते हैं जो it is usual for insurer to wait at least one month after the vehicle was stolen. तो जो insurance company at least one month wait करती है व्हीकल चोरी होने के बाद। अभी पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन करती है, ठीक है, उसको ट्रेस करने की कोशिश करती है कि हाँ व्हीकल मिल जाए। अगर व्हीकल नहीं रिकवर होता, पुलिस को व्हीकल नहीं मिलता नब्बे दिनों के अंदर अंदर, ठीक है, तो नब्बे दिन बाद ना जो पुलिस है एक सर्टिफिकेट इशू करती है, non traceable certificate. This untraceable certificate कहते ये ना फिर जो बंदा है वो अपनी इंश्योरेंस कंपनी में सबमिट करवाता है तो उसको टोटल लॉस कंसीडर किया जाता है क्लेम में, ठीक है। तो वो उसके बाद वो टोटल लॉस वाला प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। तो जब ये प्रोसेस शुरू हो जाता है तो जो डॉक्यूमेंट हैं वो सेम ही होते हैं जो टोटल लॉस के टाइम दिए, बट इसमें अगर मानो आरसीबी या टैक्स टैक्सेशन सर्टिफिकेट भी चोरी हो गया है उसी कार के साथ, तो जो इंश्योर्ड है वो रजिस्टरिंग अथॉरिटी से आरसी और सर्टिफिकेशन लेके आता है, टैक्सेशन सर्टिफिकेट, और इंश्योरर को देता है, ठीक है। और only additional document will be later addressed by the insured. और इंश्योर्ड क्या करता है, इंश्योर्ड आईटीआर को डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंटेशनली मीन्स के डॉक्यूमेंटेड वो बताता है कि हाँ जी भी भी मैं भी मेरी गाड़ी चोरी हो गई है, ठीक है, और एक फॉर्म फिल करता है नॉन यूज़ फॉर्म, ठीक है, बताने के लिए कि हाँ जी भी मेरी गाड़ी चोरी हो गई है और मैं आगे इसका टैक्स के लिए लायबल नहीं हूँ, ठीक है। और some insurer also obtain insured indemnity bond, और कुछ ना इंश्योरर होती है जो इंश्योरेंस कंपनी उसे इंडेमनिटी बॉन्ड लेती है इंश्योर्ड से। इंडेमनिटी बॉन्ड में क्या होता है कि वो इंश्योर्ड एग्री करता है इंश्योरर को कि हाँ जी जब जब भी मेरी व्हीकल मिलेगी या पुलिस मुझे व्हीकल अपना ढूंढ के देगी वापस तो मैं इंश्योरेंस कंपनी को सबमिट कर दूंगा, ठीक है, क्योंकि वो अमाउंट ले रहा है ना इंश्योरेंस कंपनी से। तो अगर पुलिस उसको उसका व्हीकल कुछ दिनों बाद उसको मतलब चोरी चोरी हुआ किया हुआ था बट बाद में मिल गया, अगर मिल गया तो वो क्या करता है इंश्योर्ड, तो उसको इंश्योरेंस कंपनी को दे देगा, ठीक है। बट हाँ जो इग्निशन कीस हो गया, उसकी कार की चाबी होगी या आरसी बुक होगी, तो ना इंश्योरर है वो अपनी सेफ कस्टडी में रखता है कि हाँ जी बाद में अगर लेटर डेट में जो बंदा इंश्योर्ड है तो अगर वो चोरी हुआ व्हीकल बाद में ट्रेस हो जाता है और उसके पास लेके आता है तो वो रेडली अवेलेबल हो बेचने के लिए या आगे फर्दर प्रोसेस के लिए। और कहते हैं इट इज़ ऑलवेज प्रूडेंट, कहते हैं it is always proper to inform concern registering transport authority. और ये ना इंश्योरर के द्वारा, इंश्योरेंस के द्वारा रजिस्टर्ड पोस्ट, पोस्ट के थ्रू इस टोटल लॉस क्लेम के बारे में भी बताया जाता है, किसको, रजिस्टरिंग अथॉरिटी को, ट्रा जो रजिस्टरिंग ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी आरटीए उसको भी बताया जाता है कि हाँ जी ये गाड़ी टोटल लॉस पे सेटल हो रही है और अभी इंश्योरर की कस्टडी में है, कस्टडी ने भी कस्टडी में नहीं भी, हाँ जी ये चोरी हुई थी, स्टोलन स्टोलन व्हीकल था और अभी इसकी आप किसी और के नाम पे ट्रांसफ़र ना करना। ये बताने का दो मकसद होते हैं, एक तो बताता है कि हाँ जी ये गाड़ी चोरी हो गई है, बाद में ऐसा भी कई बार होता है कि जब वो इंश्योरर उसको बताता है रजिस्टरिंग अथॉरिटी को और रजिस्टरिंग अथॉरिटी कह देती है कि हाँ जी ये तो व्हीकल ऑलरेडी किसी के नाम पे चल रहा है, तो ऐसा कुछ गैंग है जो ये इंश्योर इंश्योरिंग मतलब ऐसे घपले करते हैं, फ्रॉड करते हैं, तो उसको पकड़ा जा सके, तो इसके लिए भी वो बताता है, ठीक है। तो जो लास्ट में क्या रहता है, जो आईडीवी होती है उसकी, तो टोटल लॉस क्लेम में कस्टमर को पे कर दी जाती है जब टोटल लॉस होता है या थेफ्ट होता है, ठीक है। तो it is defined in the policy and this is ultimately liability payable to the insurer in the such circumstances. कहती है यही लाइबिलिटी होती है जो आईडीवी कस्टमर को लास्ट में पे कर दी जाती है। यहाँ पे ना एक एग्जांपल दी हुई है, अ स्कूटर इंश्योर्ड फॉर पंद्रह हज़ार, एक स्कूटर है जिसकी आईडीवी है पंद्रह हज़ार, ठीक है, वो कहते हैं सीरियस एक्सीडेंट हो जाता है, उसकी नेट रिपेयर है लाइबिलिटी है बारह थाउजेंड, ट्वेल्व थाउजेंड। अभी साल्वेज वैल्यू है उसकी फाइव थाउजेंड, अभी ये बेच के उसकी साल्वेज वैल्यू है फाइव थाउजेंड। कहते हैं नेट लाइबिलिटी इंश्योरेंस कंपनी की कितनी है, पाँच या पंद्रह हज़ार की आई डी वी है। अभी ये देखो बारह हज़ार इधर है, पंद्रह हज़ार इधर है, पंद्रह हज़ार तो आई डी वी थी, बारह हज़ार उसका वो आया नेट लाइबिलिटी, ठीक है। तो ये सिर्फ सेवेंटी फाइव परसेंट से ऊपर चला गया, तो यानी कि ये कंस्ट्रक्टिव, कंस्ट्रक्टिव टोटल लॉस हो गया, ठीक है। तो इसीलिए I D V होगी इसकी पंद्रह हज़ार, लेस साल्वेज पाँच हज़ार, less excess, less means minus कर दी, साल्वेज माइनस कर दी पंद्रह हज़ार आ गया, एक्सेस माइनस कर दी पाँच फिफ्टी थाउजेंड आ गया, जो नेट लाइबिलिटी आई अभी तो भाई नौ या नौ सौ पचास, ठीक है। Subject to cancellation of a policy, but constructive total उसके बाद वो पॉलिसी कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। अभी आ गया रिकवरी ऑफ स्टोलन व्हीकल। अभी मान लो कि रिकवरी ऑफ स्टोलन व्हीकल की कुछ केस में ऐसा होता है कि हाँ वो नब्बे दिन का टाइम था कि पुलिस ढूंढ के कोशिश करती है ढूँढने में, ठीक है। अगर मानो उन दिनों में वो क्लेम मिल जाता है, मतलब सॉरी व्हीकल मिल जाता है, तो वो क्या करता है, तो वो जो व्हीकल मतलब मिला है उसने उसमें से कुछ ना कुछ पार्ट तो चोर निकाल लेते हैं, ऐसा होता है कई केसेस में। तो वो जो पार्ट निकाल लिए उसने चोरों ने, तो वो ऐसे ही उसको गाड़ी को कंपनी को दिखाता है, ठीक है। और जो कंपनी है उसको एज ए जो ये वाला क्लेम है उसको एज ए एक्सीडेंटल क्लेम ही कंसीडर करती है और उसका कंपनसेशन करती है। बट इसमें ये कंडीशन है कि जो गाड़ी है वो पुलिस की कस्टडी में ही होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि वो डायरेक्ट रिपेयर पे रिपेयर या रिपेयर के गैरेज में ले जाए, ठीक है, फाइनल सर्वे के लिए, ऐसा नहीं है, वो उसी के होनी चाहिए। अगर मानो वहाँ पे वो बंदा ले जाता है तो ये पॉसिबल है कि हाँ भाई वहाँ पे वर्कशॉप में ले जाकर वो और सामान निकाल ले उसका, ठीक है, किसी का कुछ कह नहीं सकते ना, इसलिए वो कहते हैं कि वो पुलिस की कस्टडी में ही होनी चाहिए। कस्टडी लेते समय उसका एक सर्वे होगा और बाद में वो वर्कशॉप में जाएगी, ठीक है। तो जो रिकवर रिकवरी ऑफ स्टोलन व्हीकल है उसी का एक्सीडेंटल की तरह ही ट्रीट किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे एक और एग्जांपल दी हुई है, <clears throat> एक प्राइवेट स्विफ्ट गाड़ी है दो हज़ार पाँच मॉडल, ठीक है, उसकी तीन लाख I D V है, ठीक है, और एक चार दो हज़ार नौ से इकतीस तीन दो हज़ार दस तक वो हुआ, दो हज़ार दस, ठीक है, पाँच मॉडल गाड़ी है, पाँच साल हो गए है ना, पाँच मॉडल गाड़ी है, चार साल हो गए, तो दो हज़ार दस मॉडल दो हज़ार दस तक है, पंद्रह जनवरी दो हज़ार दस को उसका एक्सीडेंट हुआ, सर्वेयर की असेसमेंट बनानी है हमने, ठीक है। तो लेबर चार्जेस हुए पंद्रह हज़ार, लेबर चार्जेस हैं पंद्रह हज़ार, पेंटिंग चार्जेस दस थाउजेंड, कॉस्ट जो रेडिएटर की कॉस्ट है seven thousand less salvage, less इसने पहले ही कट गई है, ठीक है। Cost of the headlights three thousand, wind screen four thousand, grill two thousand, bumper हो गए उसके six thousand and salvage value है पार्ट की हंड्रेड रुपीज़। तो कैलकुलेट करना है लाइबिलिटी, ठीक है। तो अभी लेबर एंड पेंटिंग की कॉस्ट आ गई पच्चीस हज़ार, पहले दस हज़ार उसकी पे, पेंटिंग चार्जेस है और पार्ट के हैं पंद्रह हज़ार, है ना, सॉरी लेबर है पंद्रह हज़ार और पेंटिंग चार्जेस है दस हज़ार। हेडलाइट के कॉस्ट थ्री थ्री थाउजेंड है, ये इसको ग्लास में ही कंसिडर किया गया, उस, उसमें डेप्रिसिएशन नहीं काटी। रेडिएटर पर सात हज़ार है, थर्टी फाइव परसेंट है, उसमें डेप्रिसिएशन काट ली है, लेस डेप्रिसिएशन थर्टी फाइव परसेंट है। Parts four year to five year, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग डेप्रिसिएशन कट गई, ठीक है। तो विंड स्क्रीन ग्लास का है तो उसमें कोई डेप्रिसिएशन नहीं कटी। बम्पर प्लास्टिक है तो फिफ्टी परसेंट डेप्रिसिएशन कट गई, फोर थाउजेंड आ गया। साल्वेज है उसकी हंड्रेड रुपीज़, जो एक्सेस है वो फाइव हंड्रेड है, तो क्लेम पे पेबल होगा इसका चालीस हज़ार दो सौ चौहत्तर, forty thousand two hundred seventy four.